आज 20 अगस्त 2023 दिन है रवीवार यह वीडियो आप लोग दिल्दार नगर के पसु मंडी से देख रहे हैं अभी सुबह का समय है और ऐसे मैं देखी यह बहुत सारी भासे इस मेला मंडी में विक्री होने के लिए आ रही हैं आज के इस मेला मंडी से हम लोग देखेंगे कि किस तरह की मैंसों का यहां पर वर्तवान समय में कीमत कितना चल रहा है यहां के मेला मंडी से आप लोग चाहें तो गाभिन मैंसे दुधारू भैंसे और मुर्रा भैंसे ले सकते हैं पहर तरह की नसल के हैं से म λέमन्डी में आप लोग को देखने को खरीदने को मिल जाएंगे। दिल्दा नंगर के इस मैला मंढडी में एक यह भ्यास बिक्री होने के लिए आई है, उन्ची भ्यास है, पहले इसके चाल ढाल को आप लूब देखिए नई भाइस है आंगे बढ़ा बाबू इसके चाल ढाल में कोई भी कमी नहीं है काफी उर्ची भाइस है लाइए इधा इसके पास पढ़िया है कितने रोज कि पढ़िया आर दिन का बच्चा पढ़िया है कि रुकिये इसका दूद भी बताईए आप इसका पंदरा लिट रहे दोनों टाइम का दूद मिला के पंदरा लिटा साथ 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 किलो एक टाइम अना का दाम रख्यों बाबू प्रण बोलने से नहीं होगा उचित बोलिए पूचित एक बीस एक बीस वह से यह भाई एक बीस मांग रहा हैं लेकिन हमें नहीं लग रहा है कि कोई इनको एक से उपर देगा तो कितना भी मांग लें वह से इनका मांग आप लोग सुनी रहे हैं एक लाग चालीजार फिर अगली बार आप भैस लेके गए थे अच्छी भैस निकली ना इस भैस का आपके देखने से काकिबद हो रहा चाहिए पच्चा पड़िया है मैं इसको आप देखी रहे हैं लंबी भैस है उची भैस है नई भैस है क्या होना चाहिए कि मां बताईए आपके नजर से अच्छा अच्छा पड़िया है उसके वज़ा से थोड़ी सा इसका जो कलर है वह लाल सा हो गया है अच्छा पड़िया आई है और दूद्ध छे लिटर से कम नहीं करेगी उपर ही करेगी इसका कीमत वैसे भाई एक बीस बोल रहे हैं और जो लेने वाले वेक्ति हैं जो इसको अपने नजर से देखने है वह असी हजार रुपे क्यास बस लगा रहे हैं है कि दिल्दानंगर के इस मेला मंडी में एक से बढ़की एक भैस से आप लों को देखने को खरीदने को मिल जाएंगे अब छेकवाइं पूरे पूरे बावन हजार रुपे में बिकरी है जो बेचने माले व्यक्ति है पहले पच्पन मांग रहे हैं और यहां तो देखिए अभी अभी इसको बावन में बेच रहे हैं बच्चा इसके पास देखें यहां पर पाड़ा है नया बच्चा है यहां पर बाखड़ी नाम की कोई चीज नहीं है कोई वेक्ति अगर यहां का मेलामंडी से आप लोग भैंसों को खरीद के कहीं भी ले जा सकते हैं गाड़ी की सुविदा उपलबद है नए लोग या फिर पूराने लोगों को ठाहरने की वेवस्था उपलबद है स्मेलामंडी में और इसके नजदी के जो रेलवे स्टेशन लगता है वह दिलडारनगर का जक्सन है यह नि दिलडारनगर का ही रेलवे इस्टेशन है पूरे पूरे बावन हजार रुपे में इसकी बिक्री हो रही है कहां के खरदारें विया कहां के उसके उसके बताने हैं हमारे ख्याल से MP के ही लोग होंगे जादेतर मध्य परदिस के लोग इस मेला मंडी में आते हैं भैसोदी खरीदी करने के लिए कहां घर पड़ता है कहां अधर लग गए भाई दूद दूहने में की जगा साव भी यह जाजापुर्जिला साजापुर्जिला साजापुर्जिला तो गाउं में बेस्ते हैं या फिर मंडी के ले जाकर गाउं में इस दिल्दान अगर के इस मेला मंडी में दखिये एक यह गाविं भास आई है विक्री होने के लिए इसकी बात है एक बाहर की खरदार वेक्ति हैं वह चला रहा है हमें लग रहा है इस बास काहां पर साओधा भी तय हो गया है रिजग जी जग चल रही है यहां पर एक खरदार वेक्ति द्वारा यह काफी अच्छी हो कि यह गाविल भास है अच्छी हो गई खरदार वेक्ति द्वारा विल्कुल महून पतली चम्री है काफी अच्छी वहां सर्थ क्सिंहों की बनावाट और इसके चेहरे की बनावाट काफी सुन्दर और इसके साथ साथ यहां पर देखें कितने पर गई बाबू कितने पर च्छीहत्तर पूरे पूरे च्छीहत्तर हजार रुपय में इस गाविन भैस की यहां पर विक्री हुई है सरदार विक्ती इसको पास भी कर लिया है काफी अच्छी गाविन भैस काफी सुन्दर पहले कितना मांग रहे थे इसका पहले एक लग दस जर मांग रहे थे च्छीहत्तर में बेचे हैं कहां कहां यह ग्राहत देवास देवास मध्य प्रदेश के हैं कमेंट में जरूर बताईएगा आप लो कि यह भैस का जो सोदा हुआ है कैसा है काफी सुन्दर आया अब बच्चा का अभी है अभी देखिया इस मेला मंडी में एक यह नहीं बैस दिकरी होना देखिया इस मेला मंडी में देखिये अभी अभी एक यह नई पढ़िया आई है विक्री होने के लिए नहीं भाइस है इसका बच्चा क्या अभी है उधर ले चलिए थोड़ा खाली जोगा कितने रोज का बच्चा हो गया हो चार दिन का बच्चा इस नई भैस का पढ़िया एक मजे की बात है रोक यह रोक यह यह रोक यह के रोक यह एक थन में क्या लगा है और लगाए हमसा लग गया है भाई का कहना है का दाम रखें इसका दाम इसको यहां पर देखिए पचपन हजारूप में बताए जा रहा है काफी सुन्दर एक नई वह सब अगर कोई वेक्ति मौके पहुंचे और इस भाइस का मोल भाव करें तो पढ़िया हमारे ख्याल से 50 गिर्द गिर्द आ जाएगे काफी अच्छी एक नई वह सब बच्चा भी इसके पास पढ़िया है पढ़िया को भी दिखा दे रहा है दांत देखे थे दांत एबाबू दांत देखे थे कितना दांत में दो है बच्चा इसके पास देखे यही वाली है पढ़िया फिमेर काफ प्रिया पास बच्चा डर्श काफ बच्चा इसमारी बच्ट में पास वह नहीं लोगे चलिए खुश बना लिया आप लोग साथ में हैं अच्छा कितनी भाइसे ले जाएंगे आज पहले अपना नाम बताईए और किस जगह से आएं कितनी भाइसे ले जाएंगे आप लोग यह फिर पिछले साल से आ रहे हैं यह पुराने हैं यह दो लोग नहीं है अच्छी दूद करती है थोड़ा उच्छा बोली है थोड़ा उच्छा बोली है यही कारण है कि बहुत से लोग अभी भी एंपी से यहां पर आते हैं अच्छा देता है एक बाई हमको बोले थे कि इधर की भाइस गई है वो नोटश महीने तक बहुत बढ़ियां दूद कर बढ़ी अदूद कर रही है तो यहां देखिया एक और ग्याविन भैस बिक रही है जो दूर दराज के वेक्ति होते हैं अन्य राजियों से आते हैं तो जाधतर यहां कमेला मंडी से ग्याविन भैस से खरीद के लेके जाते हैं इस गाविन भैस की विक्री यहां पर लाक रुपे की तरीब बताया जा रहा है अभी हम आप लोगों को पकी खबर देंगे इसकी विक्री कितने में हुई है जो अन्य राज्जी से लोग आते हैं यहां कमेला मंडी में भैस की खरदारी करने के लिए तो वो चाहते हैं को गाविन भैस से खरीद के ले जाए मिजिके ख़ाना ही सो रुके और यह रिजग जिगऑ जरे ले पार को ओला है वार को मरूनि हमकले तो अन्य था रहा हो पलाभ एक ज्यांत दिया जा कृछी मारी कली है काले सो पे कर दिया थी था Metalik पूरे पूरे एक टूरे पूरे एक लाख हम पूरा तौरे पूरे अभी जो बहुत दिखी है पूरे पूरे एक लाक एक लॉपए में दिखी है कि यहां से दिखिए अड़ी के पास अड़ी के छत्रफल काफी बड़े में है वहां पर भैंसय भी उतार रही है पूरे-पूरे और यहां पर देखिए इस भैंस की आराम हो चुकी है यह भैंस विक्री यह नया बच्चा है पाड़ा कि ना भी लगा हुआ है ना भी लगा हुआ है तो फेंसा निकाला जा रहा है किर साख़ी तो भी है आपके पास यह है इसकी ूप्र देख यह पूरय पूर पूर्य यहीं पैसाथ हज़ार रुपए में हुई है, पैसाथ हज़ार रुपए पांग समय हुई है, डेट भी देख लिजे, 28 2023, किसी परकार का कोई भी संदेय नहीं है, अपना प्रियास रहता है कि सराल और साधारन भासा में, यहां कमेला मंडी से वीडियो को लेके आएं और दिखाएं इस तरह का मेहनत भरे वीडियो के लिए आप लोग इस तरह से जो एक लाइक है, वो लाइक जरूर दिया करें और नए वेखती हैं इस चैनल पर तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि जब भी मैं इस तरह कमेला मंडी की वीडियो लेक्या हूं, तो वीडियो आप कानपुर से आप पहले कितना इसका मांगा जा रहा था पहले 75 मांगा जा रहा था तो पाइस की खरीदी की है, जब वो यह वेक्ती इस भैस की खरीदी के लिए आये थे तो 75 अजर रुपे की मांग किया गया था इस भैस का, और पुछ बूच से देखिए इसकी खरीदी यहाँ पे 65 अब यह भी किये हैं अज़ा पाणे पाणों पाणे उपड़े अज़ा है अज़ा है अज़ा है अज़ा देखिए गाओं के किसान बेखती है और देखिए अपनी भैस को लेके जा रहे हैं बेचनी के लिए पहले बहुत से जो बच्चे को लेके और भैस को पिछे करते हुए लेकर आ जाते थे इस मखत्या दीनक्या में लोग गाड़ी का माध्यम से लेकर चले आते हैं पो छेसे पाई चाहते हैं कि मेला मंडी सथे नई भैस खरID maar इस मेला मंडी सभी आ तर शिक्री होने के लिए आई है सिदा ले चलिए सिदा रसी सिदा कीजिए अपने बच्चे को छोड़ के आंगे जाना पसंद नहीं कर रही है लाई ये है लाई इसके बार मताये कितने दात में कि यह युदा रहिए इसका बूद सरन वी बताइए कितना दूद देगीये धने विशागे लीटर ज़ेज़ है तो तो पॉर का दाम हो बाबूज तो नवी गोड़ा जरा लेन देन माला बता देजिए लेन देन माला गोड़ा है कहां तक हो जाएगी आशीए उससे कम कुछ आब ऊच्छ इसमें करिया को ही ने खाया है पच सतर पाई हो जाएगी पचिता को इसे यहां पें 75 और गताओ जा काफी बड़ी और भारी भर कम ये भैंस ये बईया है थोड़ा ले आई ये इधा थोड़ा ली आई गला, बढ़िया का आई बढ़िया है काफी बढ़ी भारी भर कम इस मेला मंडी में भाईया लोग ले क्या हैं विक्री करने के लिए न भयाए प्यार क्या शिश्पूरा बिक्रम से आई है विहार से उचनि काफी बच्चा इसके पास पढ़िया है चार रोज कि बताई जारी है नाभी अभी लगा हुआ है दिखाना चाहरा हूँ कितने दाद में है देखे थे दाद पूरा हो गया इसका दूठ चम्ता कितना होगा चोजा लिट्र भी यह बता रहे हैं कितना मिल रहा है अप लोग को कितना मिल रहा है ख्राहको दोरण विट्र मिलि रहा है है ऐसा भाया इसका कीमत एक असी बता रहा है अधाली हुआ है तो ब महने ही लगठ बहुतRIST विक्री होगी तो लाग के करीब हो सकती है जब पूरा पूरा नाम राज बहादूर यादो जी है प्रतेक रभिवार के दिन इसमेला मंडी में आते हैं चाया दी हो या तुफान हो कौन बता दी आपको पता वहां का किटना भाई से लिए है कितना भाई से खड़े हैं अभी दो अभी देखिया यहां बहुत करें राज बहादूर जी बांध भी दिये हैं पाणिया ना तो 45 जा रुपे वाली भैस है वो यह रही है नहीं भैस है बच्चा इसके पास पाणी है ताइम का दूझ चार लीटर से कम नहीं करेगी साड़े तीन चार इससे कम नहीं करेगी काफी अच्छी भैस है जिसके आप इसको खरी दें तो उंचा मांगता होगा ना वह आंजा कि फुन नंबर हो करें दो निन्यान वे पैंटीस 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 और सट्सोला और सट्सोला देखिए भाई यह बाहादूर चेचा का नंबर रहे हैं किसी वेक्ति को संपर्क करना होगा इंसे संपर्क कर लें कब दूर चेचा बादूर्चीचा ऐक कितने लोगों को हमारे कारी पेश संदेय होता है संदेय तो किसी कभी कभी-कभी कोई-कोई लोग हमको गिराने लगते हैं एक भैस कर पाण की ति आप वीडियों बेजी थे वह दूसरी भैंस होगी एक भैंस नो लिटर टाइम का दूद कर रही है हाँ ना जमनिया के करीब है तो उस पर भी कई लोग संदे लगा रहे हैं कि भाईया उतना दूद नहीं करेगी और वह वेक्ति जो है जिसकी भैंस है उसको यह भी नहीं है कि हम उसको बेचेंगे वह त दूद अच्छा कर रही है दूद में अच्छी उत्री दोदात में नहीं भैंस है वह भी कहीं से उच्छा पैसा खर्चा करके उस नहीं पढ़िया को लेके आया था यहां ठीक है ना तो लोग तरह तरह क्यों होते हैं टिका टिपड़ी करते रहते हैं इस बार माजवारी आ लोग आपको देखते रहते हैं और बहादूर चीचा को वास्तों में बहादूर लोग बोलते हैं अच्छे आदमी हैं अच्छे आदमी हैं अच्छी वीडियो करते हैं अच्छी के लिए आंगे जा रहे हैं अच्छी वाई लोग यहां पे देखिये कुछ दर्जनों में भैसे नजार आ रही होंगी साताथ की संख्या में होना यह सब की सब भैसे एक ही बार में खरिदार विक्तिय द्वारा खरीद ली जाएगी यह लॉट में खरीदी जा रह है कोई दिकत नहीं ना बहुत से लोगों का अपति होता है अपना नाम बताइए आप लोग और आप आजम कितनी भैसे लेंगे यहां से अब यहां पर देखिए बाते चल रही है कि एक ही बार में सब कि सब भैसों की खरीदी यह लोग कर लेंगे लोग वहां से आते हैं तो एक गाड़ी दो गाड़ी तीन गाड़ी चार गाड़ी लेके जाते ही जाते हैं कि लोगों की जरूरत है यहां पर आने की सब को फार्म होना है तो एक आइडिया दीजे भी यहां यहां यह थोड़ा नजदी जैसे माली जिस सब की सब भैसे हैं यहां पर तो इन्हें लॉट में किस भाव में कैसे डिल करेंगे आप हम उने पांच भैस को अलग किया है पांच को लग कर दिया है जो थान थान वाली ज्यादा है अच्छी है तो इनका दाम चल रहा है फिर भी क्या भाव लगाएंगे आप क्या लगा रहा है कुछ राडिया जीजे लोगों कि हम इसको साड़े पांच के उसमें लेगा किसमें पांच से च्छे के दर्मियां एक कितने में होगी समझें लोट में पच्छ पंद साथ के भाव में पांच में पांच फैस इस तरह से जो वेक्ति थोक में लेते हैं उनको दो रुपय की बचत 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 थे थोड़ा कम होता है थीक बहुत सुन्दा है इस सब किसाब अच्छी भासे हैं एक से बढ़के एक सबका दूद्द सबका आपके यह जहले से कम नहीं होगा किसी में का ताइम का यहां पर कुछ लोग है जो अब खरीदी करके लेके जा रहा है फैले इस तरह से हम लोग भी लेके आते थे वैंस वेचने के लिए यह बैस खरीद के जा रही है बहुत लिख फुला एक नमार बुला एक नमार